हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। और दोस्तों आज हम बात करेंगे रेलवे ग्रुप डी के एग्ज़ाम डेट को लेकर। एक देख सकते हैं यहाँ पे एक तरह का नोटिफिकेशन बहुत तेज़ी से वायरल हो रहा है, ठीक है। तो अब बहुत सारे सवाल ऐसे हो रहे हैं कि भाई कि ये नोटिफिकेशन फेक है, सही है, गलत है, इस पर अभी कुछ नहीं कहा जा सकता, ठीक है। ये कितना सच है कितना झूठ है ये ऑफिशियल जब नोटिफिकेशन रिलीज़ होगा तभी कहा जा सकता है, क्योंकि अभी तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन में ऐसा कुछ भी यहाँ पे मेंशन नहीं है। हालांकि अगर यहाँ पे देख सकते हैं कि बहुत ही बेजाबते तरीके से यहाँ पे लिखा गया है, government of India minister ministry of railways railway recruitment cell, जो आपका जो आर आर सी एक दो हज़ार उन्नीस का इसका जो है नोटिस नंबर है जो यहाँ पे, और यहाँ पे साफ तौर पे कह रहे हैं कि यहाँ पे कि the first stage C B T will be held in multiple phases in order to ensure adherence to all the uh, all the COVID nineteen guidelines for the large number of eligible candidates, approx one point one six crore. Accordingly, the first phase of the examination is scheduled for twenty-one lakh candidate approx to be uh, held from सत्ताईस दस दो हज़ार इक्कीस टू बारह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस। यहाँ पे कह रहा है कि आपको यहाँ पे अक्टूबर में सत्ताईस अक्टूबर 2021 से लेकर कह रहा है कि इसमें 12 नवंबर 2021 तक जो है 21 लाख फर्स्ट जो यहाँ पे फेज़ होगा उसमें 21 लाख कैंडिडेट जो कि 1.16 करोड़ कैंडिडेट में से 21 लाख कैंडिडेट का यहाँ पे पेपर होगा। तो ठीक है, नो डाउट कि आपको बहुत सारे यहाँ पे काफ़ी है, तीन से चार महीना ये एग्ज़ाम चलेगा नो डाउट, और काफ़ी सारे फेज़ में भी होगा। लेकिन अगर बात करें कि ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है तो मैं तो नहीं समझता कि ये कोई नोटिफि ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। हाँ, लेकिन अगर N S C I T अगर N S C I T अगर N S C I T अगर एग्ज़ाम कंडक्ट करा सकती है तो हो सकता है ये बीस सितंबर से ये पॉसिबल है कि एग्ज़ाम हो। अदरवाइज़ अगर टी सी एस, एक बार बार मैंने कहा कि टी सी एस अगर एग्ज़ाम कराती है तो ये दिसंबर से पहले एग्ज़ाम पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो कुल मिलाकर देखा जाए कि पेपर का अगर हम बात करें, ग्रुप डी का अगर बात करें पेपर का, तो एक तो मान के चलिए कि पेपर तो होना है, पेपर तो होना है, चाहे दो महीना के बाद हो चाहे चार महीने के बाद हो, पेपर तो होना है। और ये पेपर अब से दो से तीन महीने के बाद, ठीक है, दो से तीन महीने के बाद तो ये पेपर कंफर्म है कि होना ही है। तो मैं बस यही कहना चाहता हूँ सारे जितने भी फ्रेंड हैं, जितने भी मेरे स्टूडेंट, जितने भी कैंडिडेट, उन सभी को बस मैं यही कहना चाहता हूँ कि आप इन सारी बातों पर ध्यान नहीं दें। जब ऑफिशियल नोटिफिकेशन आना है तो आएगा ही, एग्ज़ाम होना है तो होगा ही, ठीक है। तो जितना भी समय आपको मिलता है बेहतर है कि आप उसके लिए ग्रुप डी की तैयारी में लग जाएं, ठीक है। क्योंकि आप सभी ने देख ले देख रखा है कि भाई N T P C C B T one का एग्ज़ाम का रिज़ल्ट आंसर के आने के बाद आप सब समझ सकते हैं कि भाई इसका क्या कट ऑफ जा सकता है, रॉ मार्क्स कितने आए हैं, तो इस हिसाब से आप समझ सकते हैं पेपर का लेवल बहुत ज़्यादा ईजी होना नहीं है, ठीक है। उसी तर्ज पर जो है एग्ज़ाम कंडक्ट ग्रुप डी भी कराएगी।
ठीक। तो क्वेश्चन का पेपर का लेवल जो होगा तो मॉडरेट टाइप का होगा, तो आपको थोड़ा मेहनत करनी होगी, तो तैयारी अभी से करेंगे। आपके पास जो कैंडिडेट पहले से तैयारी कर रहे हैं उनके लिए कोई दिक्कत नहीं, जो नए कैंडिडेट है उनके लिए अच्छा एक मौका कि दो से तीन महीने मिलता है तो आप तैयारी कर लेंगे, ठीक है। और इससे अगर अगर ये नोटिस थोड़ा परसेंट भी, एक आध परसेंट भी अगर ये सच होता है तो फिर भी ठीक है ना, आपके पास समय काफ़ी कम है, तैयारी तो वैसे भी करनी है, वैसे भी करनी है, N T P C C B T one के लिए भी करनी, आपको ग्रुप डी के लिए करनी, तो देर किस बात का, क्यों नोटिफिकेशन, क्यों एग्ज़ाम डेट का इंतज़ार करना, आप तैयारी यहाँ से शुरू कर देंगे, ठीक है। तो गाइस इस वीडियो में बस इतना ही कहना था कि आप लोग तैयारी शुरू कर दें, ग्रुप डी का एग्जाम कभी भी हो सकता है दो से तीन महीने के अंदर में, और N T P C C B T two की अगर बात करें तो वो भी आपका अक्टूबर के बाद शायद या अक्टूबर के एंड तक उसका भी एग्जामिनेशन होने की पूरी पूरी संभावना है। तो तैयारी करें, इन सारे बातों पर ध्यान ना दें, ठीक है।